Hi viewers, welcome to WinTrader. आज मैं आपको BANK NIFTY Options में strike price कैसे सेलेक्ट करते हैं और उसमें कैसे प्रॉफिट कमाए जाए ये लाइव मार्केट में दिखाने वाला हूँ। ज़्यादातर ऑप्शन ट्रेडिंग नहीं आई हुई कस्टमर्स को strike price कैसे सेलेक्ट करते हैं ये मालूम नहीं होगा। इस इन लोगों को बहुत बड़ा कंफ्यूजन रहता है क्योंकि strike price कैसे सेलेक्ट करते हैं, ज़्यादातर गलत strike price की वजह से उन लोग लॉस गवा बैठते हैं। तो इसके लिए उन लोगों को ये ज़्यादातर ये वीडियो काम आ जाएगा। यहाँ पे देखिए मैंने BANK NIFTY का फ्यूचर का चार्ट ओपन किया है। फाइव मिनट्स का टाइम फ्रेम मैंने ऑलरेडी लगा चुकी हूँ। मैंने पहले वीडियोस में ऑलरेडी इसके अंदर बता चुकी है टाइम फ्रेम के बारे में। ज़्यादातर इंट्राडे में फाइव और फिफ्टीन मिनट्स का टाइम फ्रेम काम आता है। इंट्राडे था इसके लिए मैंने फाइव मिनट्स का यहाँ पे ऑलरेडी टाइम फ्रेम लगाया है। यहाँ पे देखिए कॉर्नर में thirty four thousand one sixty, one sixty point one five, ये कॉर्नर में ये जो मार्केट रेट चल रही है लाइव मार्केट रेट है। तो चाहे कोई भी चार्ट आप यहाँ पे ऐड करती है कॉर्नर में मार्केट रेट इसका कॉर्नर में आ जाएगा, आ जाएगा। इसमें यहाँ पे देखिए ये वाइट कलर की डॉट डॉट लाइन दिख रहे हैं, तो यहाँ पे आज का मार्केट रेट ओपनिंग है। जब कल लगभग दो बजे, दो, दो बजे दस मिनट के बाद एक सिग्नल आए थे, कल की सिग्नल है, कल सेल ट्रेंड आए थे, उसी का री एंट्री आज चालू है। जैसे कि उसी के बाद आज सेल, सेल ही निकला है मार्केट में। ये ग्रीन कलर की अप एरो बाय सिग्नल है, ये रेड कलर की डाउन एरो सेल सिग्नल। ये पहले वीडियोस में मैंने बता चुकी हूँ। ये दोनों ऑटोमेटिक सिग्नल्स है, दोनों जब भी आते हैं आपको अलर्ट मिलेगा, खंडे की आवाज़ में आपको मिलते रहेगा। उसके अंदर आपको क्या रेट पे बाई करना चाहिए, क्या रेट पे सेल करना चाहिए, इसके अंदर डिटेल ही आपको पता चलेगा। साउंड इफेक्ट के साथ आपको आ, मालूम पड़ेगा इसके अंदर। ओके, आ, उसके अलावा यहाँ पे देखिए इसमें सेल ट्रेंड लगभग आज सुबह से सेल ट्रेंड चालू है। आ, सेल आ, इसके अंदर strike price कैसे सेलेक्ट करते हैं मैं आपको बताती हूँ। जब भी BANK NIFTY के अंदर हमेशा BANK NIFTY, जब भी BANK NIFTY या NIFTY कोई भी चार्ट आप करते हो, ऑप्शन का ट्रेडिंग करने लगते हैं, तो आप उसी के अंदर आपको उसी का इंडेक्स भी साथ में चालू करके करिए, क्योंकि इसके अंदर बदलाव आने की वजह से उसके अंदर भी बदलाव आएगा। जैसे ऑप्शन करने वाले लोगों को ज़्यादातर मालूम होगा ही ऑप्शन का बहुत ग्रीक्स का, ग्रीक्स की वजह से हमेशा इसके अंदर चेंजेस आते हैं। ग्रीक्स तो आपको मालूम होगा ही, ऑप्शन ट्रेडिंग करने वाले लोगों को ग्रीक्स के बारे में मालूम होगा। जैसे डेल्टा, गामा, थीटा, वेगा, ये एक दूसरे से अलग होते हैं, तो इसकी वजह से हमेशा ऑप्शन के अंदर अंदर बदलाव आते हैं। तो इसके लिए ज़्यादातर ट्रेडिंग करेगा तो हमको ये ऑप्शन इंडेक्स भी उसी के साथ ओपन करके करिए।
तो इसके अंदर सेल कॉल आएगा, सेल सिग्नल आएगा तो आपको वहाँ पे पुट ऑप्शन लेना चाहिए, और इसके अंदर बाई कॉल निकलेगा तो वहाँ पे आपको कॉल ऑप्शन लेना चाहिए, ऐसे ही सेलेक्ट करना चाहिए। तो BANK NIFTY के अंदर आज सेल ट्रेंड था, तो आज लगभग 10 बजे के अंदर एक री एंट्री सॉफ्टवेयर में आई थी 10 बजे के अंदर, उसी के अंदर strike price जैसे कि यहाँ पे कॉर्नर में रखिए आपको रेट दिखेगा, इसके अंदर यहाँ पे कैंडल के ऊपर ऑलरेडी रखिए, वॉच कीजिए, इसके अंदर रेट दिखेगा लगभग थर्टी फोर थाउजेंड छः सौ था। यहाँ पे देखिए थर्टी फोर छः सौ था, तो उसी का एट द मनी लेना है हमेशा, इसके अंदर का सिग्नल कंफर्म होता है उसी का एट द मनी लेना है। यहाँ पे देखिए थर्टी फोर, ये कॉर्नर में आपको छोटे बॉक्स में दिख रहा है ना थर्टी फोर, उसी का टाइमिंग और उसी का लगभग रेट भी आपको उसी के अंदर दिखेगा। थर्टी फोर छः सौ था, छः सौ उसी का एट द मनी मतलब थर्टी फोर छः सौ, उसी का यहाँ पे सेल ट्रेंड आए तो वहाँ पे पुट ऑप्शन लेना चाहिए। तो थर्टी फोर छः सौ का ऑलरेडी मैंने पुट वाला ऑप्शन इसके अंदर लगाया है ऑलरेडी, उसी का चार्ट मैंने ऑलरेडी ओपन करके रखा है। BANK NIFTY put option weekly वाला thirty four thousand seven hundred भी ओपन करके रखी है मैंने, थर्टी फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड भी ओपन किया है, सेवन हंड्रेड फाइव हंड्रेड भी ओपन किया है मैंने। ये दोनों मैंने ऑलरेडी यहाँ पे ओपन करके रखा। सबके अंदर हम लोग वॉच करते हैं कैसे सिग्नल आया है, कैसे उसके अंदर टारगेट अचीव हुआ, सब हम लोग वॉच करते हैं। यहाँ पे देखिए इसका एट द मनी मतलब थर्टी फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड था। यहाँ पे देखिए आज का मार्केट रेट ओपनिंग यहाँ से हुआ था, उसके अंदर लगभग बाई सिग्नल कितने बजे आया था, नाइन ट्वेंटी को बाई सिग्नल आया था। तो उसी का सबसे बड़ा सिग्नल इसमें आते हैं तो उसी का एंट्री प्राइस ऊपर लिखा होता है और उसी का टाइमिंग भी लिखा होता है और उसी का डेट भी, उसके हिसाब से कितना प्रॉफिट और लॉस में उसी का स्टेटस और पहला टारगेट, दूसरा टारगेट और तीसरा टारगेट और उसी का ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी यहाँ पे लिखे हैं। तो इसके अंदर लगभग नाइन ट्वेंटी को हमारी कॉल आए थे, नाइन ट्वेंटी को एक सिग्नल आया था, वो कंफर्म हुआ था। सॉफ्टवेयर के हिसाब से सबसे पहले जब भी कंफर्मेशन करते हैं उसके जब भी सिग्नल आते हैं उसका ऊपर वाला कैंडल ग्रीन कलर होना चाहिए, नीचे वाली बार की कलर ग्रीन होना चाहिए, यहाँ पे प्राइस एंड बाई जोन हो, तब भी हम लोग को सिग्नल कंफर्म कर सकती हूँ। सेम टू सेम ऐसा है सेल सिग्नल में, सेल सिग्नल आए तो भी उसके नीचे वाले कैंडल की कलर रेड हो, रेड होना चाहिए और नीचे वाले बार की भी रेड होना चाहिए, यहाँ पे प्राइस एंड सेल जोन होना चाहिए, उसके बाद ही हमको कंफर्म करना है। ये सिग्नल आए था कंफर्म था, सुबह लगभग नाइन ट्वेंटी को आए थे, नाइनटीन ट्वेंटी को आए थे, कंफर्म सिग्नल था, तो हमको सिग्नल एंटर करके मार्केट में तीनों टारगेट अचीव हो चुका है ऑलरेडी।
उसके अंदर आप सेम टू सेम आप Call Option में देखिए तो हम, हमको पता चलेगा thirty four thousand Call Option में। इसी के अंदर देखिए मार्केट अभी, क्योंकि अभी नेगेटिव पॉइंट्स में है, क्योंकि हमारा BANK NIFTY के अंदर, BANK NIFTY के अंदर आप देखिए, BANK NIFTY के अंदर सेल ट्रेंड था, तो सेल ट्रेंड था तब को हमको पुट ऑप्शन लेना चाहिए। पुट में हमारा ऑलरेडी तीनों टारगेट एग्जीक्यूट हो चुका है। सिग्नल आए थे, सिग्नल आने के तो सिग्नल आके ऊपर चढ़ के ऑलरेडी हमारा तीनों टारगेट एग्जीक्यूट हो गया। तो उसके अंदर same to same Call Option में देखिए, Call Option में सिग्नल आया था नाइन ट्वेंटी को आया था, पर ये कंफर्म नहीं था सर। Call Option नहीं लेना चाहिए क्योंकि उसके अंदर BANK NIFTY के अंदर सेल ट्रेंड था, तो Call Option लेगा तो आपको हमारा गलत डिसीजन होता था। वहाँ पे पुट ऑप्शन हमने लिया था, इसके लिए हमारा टारगेट एग्जीक्यूट हो गया। तो इसके लिए हमेशा ध्यान में रखिए, जब भी BANK NIFTY के अंदर तो हमेशा ऑप्शन करने वाले लोग इंडेक्स के अंदर कंपेयर करके करें, तो इसमें सिग्नल कौन सा कंफर्म हुआ है उसी का एट द मनी लेकर आपको उसी का सेल कॉल इसमें आया तो पुट ऑप्शन और बाय कॉल इसमें आया तो Call Option, ऐसा लेना चाहिए। हमेशा वही ध्यान रखिए। तभी thirty four thousand six hundred उसी के टाइम एट द मनी था, उसी का मैंने इन द मनी और आउट ऑफ द मनी मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लगा चुकी हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने उसी का इन द मनी लिया हुआ है। इन द मनी थर्टी फोर थाउजेंड की इन द मनी मतलब कितना है, थर्टी फोर थाउजेंड सेवन हंड्रेड है। मैंने बी एन पी डब्ल्यू देखिए, bank B N P W मतलब BANK NIFTY पुट वीकली है। पुट वीकली मैंने फाइव मिनट्स का टाइम फ्रेम है, इसलिए उसी का इन द मनी आएगा। इन द मनी के अंदर भी देखिए ऑलरेडी जब सिग्नल कितने नाइन ट्वेंटी के अंदर भी आए थे आज की डेट को, तो वो ऊपर चढ़ के तीनों टारगेट एग्जीक्यूट हो गया। तो उसके बाद अगर मार्केट इनकेस ये तीनों टारगेट एग्जीक्यूट होने के बाद भी अगर सही कंडीशन है तो यहाँ पे री एंट्री देगा, यहाँ पे री एंट्री से तब आपको चाहे तो दोबारा एंटर कर सकती हो। तो री एंट्री देगा, देना कब चाहिए, क्योंकि BANK NIFTY के अंदर फिर वापस सेल ट्रेंड निकलेगा तब भी वहाँ पे री एंट्री आपको मिलेगा। यहाँ पे हमेशा इसके लिए आप ध्यान रखिए, जब भी आप ऑप्शन लेंगे तो उसी का इंडेक्स भी साथ में ओपन रख के करिए, तो उसी में कौन से सिग्नल कंफर्म हुआ है उसी का एट द मनी लेना है। एट द मनी लेकर आपको उसी का यहाँ पे सेल कॉल निकला है तो वहाँ पे पुट ऑप्शन, कॉल निकला है तो बाई ऑप्शन, ऐसे ही सेलेक्ट करना चाहिए, तब भी आपको प्रॉफिट कमाया जाएगा। गलत डिसीजन लेगा तो हमेशा ऑप्शन में लॉस गवा बैठते हैं। तो अगर इनकेस आपको LIVE DEMO देखना है तो मेरे ये नंबर में कॉल कीजिए, eight one three nine zero three triple nine four, ये मेरा WhatsApp नंबर है। तो आपको ऑप्शन में अगर LIVE DEMO देखना चाहते हैं तो आपको इसी नंबर मेरे को कॉल कर लीजिए। ये हमारा, ये मेरा WhatsApp नंबर भी है। तो हमारा WinTrader खाली ऑप्शंस में नहीं, सब में सपोर्ट करते हैं, चाहे NSE cash, future options, commodity, commodity, the forex, सब में सपोर्ट करते हैं। Okay, thank you viewers, thank you for watching.